नमस्कार तो असली कथा शुरू होती है तब जब अखंडा नंत्रिपाठी उर्फ कालीन भहिया के सुपुत्र मुन्ना एक दुलहे को उसी की साधी में निप्टा देते हैं फिर दुलहे के परिजन पहुंचते एक पंडित वकील के पास और उस इमानदार वकील को सांथ करने मुन्ना भे निकल पड़ते हैं और उस वकील के पुत्रों द्वारा पिट के वापिस घर आ जाते हैं बबलू और गुड्डू गल्ती किये और उन्में मुनर दिखा था हमारे लिए काम करो गए और यह नहीं सोचा था कि गुड्डू और बबलू बिना आदेश के कट्टा चलाएंगे और इतना ही नहीं घर में हमला भी करवाएंगे यह भी नहीं सोचा था है झालाएंगे